नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Samsung Galaxy F62 vs. Samsung Galaxy A52 का full depth comparison करने वाले है इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के last में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के dimension की दोनों फोन की length की बात करें तो, Galaxy F62 में 6.45 इंच जबकी Galaxy A52 में 6.3 इंच की length मिलती है जोकी Galaxy F62 से कम है बात करें तो, Galaxy F62 में 3 इंच जबकी Galaxy A52 में 2.96 इंच की width मिलती है जोकी Galaxy F62 से कम है बात करें थिकनेस की तो, Galaxy F62 में 0.37 इंच जबकी Galaxy A52 में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं weight की तो, Galaxy F62 में 218 इंच जबकी Galaxy A52 में 189 इंच का weight देखने को मिलता है तो चलिए अब हम display को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो, Galaxy F62 में Super AMOLED प्लस जबकी Galaxy A52 में Super AMOLED की display मिलती है aspect ratio दोनों phone में same ही, 20 ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो, Galaxy F62 में 6.7 इंच जबकी Galaxy A52 में 6.5 इंच जबकी गालेक्सी A52 में 6.5 इंच जबकी डिस्प्ले रेजलूशन दोनों phone में same ही 1080 by 2400 मिलता है screen to body ratio Galaxy F62 में 86.6 इंच जबकी Galaxy A52 में 84.9 इंच जबकी गालेक्सी A52 में 84.9 इंच प्रतिशत मिलता है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशता है की जो की mobile phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों, सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो, Galaxy F62 में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की wide angle primary camera, ultra wide angle camera, depth camera और आखिर में macro camera देखने को मिलता है और Galaxy F52 की बात करें तो इसमें भी हमें 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो, Galaxy F62 में 11 different type के features मिल जाते है और Galaxy A52 की बात करें तो उसमें 7 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो Galaxy F62 में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 7 different features मिलते है और Galaxy A52 में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते है अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं, hardware में सबसे पहले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो, Galaxy F62 में Mali G76 MP12 जबकी Galaxy A52 में Adreno 618 मिलता है चिप सेट की बात करें तो, Galaxy F62 में Samsung Exynos 9 Octa 9825 और Galaxy A52 में Qualcomm Snapdragon 720G मिलता है बात करें RAM की तो, Galaxy F62 में 6 GB जबकी Galaxy A52 में 8 GB मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो दोनों phone में same ही 128 GB मिलती है expandable memory दोनों phone में up to 1 TB है operating system दोनों phone में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी Galaxy F62 में 7000 mAh जबकी Galaxy A52 में 4500 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो Galaxy F62 में 3 colors जबकी Galaxy A52 में 4 colors option मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो Galaxy F62 की 22,399 रूपीज जबकी Galaxy A52 की 24,999 रूपीज प्राइस है जो की Galaxy F62 से ज्यादा है दोस्तों अब बात करते है प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो Samsung Galaxy F62 में 7 फायदे और 3 नुकसान देखने को मिलता है जबकी बात करें Samsung Galaxy A52 की तो उसमें 8 फायदे और 0 नुकसान देखने को मिलता है फायदे बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Galaxy A52 आगे है में कैमरा में दोनों फोन सेम ही है फ्रन्ट सेलफी कैमरा में दोनों फोन सेम ही है परफॉर्मेंस में Galaxy F62 आगे है इंटर्नल मेमरी में दोनों फोन सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें शाउमी रेड्मी नोट 10 प्रो है, जो की 17,857 रुपे में मिलता है दूसरा सामसंग गालेक्सी M31 है, जो की 18,499 रुपे में मिलता है तीसरा रियल मी एक्स सेवन है, जो की 17,999 रुपे में मिलता है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें रियल मी एक्स सेवन प्रो है जो की 26,999 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना